ओम शांति। ऊंचे आकाश सिंहासन पर बैठे परमपिता परमात्मा को मनुष्य आत्माएं दो युगों तक याद करती रहीं। संगम पर वही परमात्मा आकर हम आत्माओं को ज्ञान का मक्खन देते हैं। ऐसा मक्खन जिससे संगम पर हमें ताकत मिलती है और जिसके आधार पर हम भविष्य ऊंच पद की प्राप्ति करते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 28 नवंबर 2023 के मधुर महावाक्यों को। निश्चय बुद्धि की परख क्या है? सच्चे परवाने बन क्षमा पर फिदा होते, सच्चे प्रीत बुद्धि बन देह सहित देह के सब धर्मों को भूल बाप की याद में रहते। मनुष्य बाप को डिफेम कैसे करते हैं? सर्वव्यापी कहकर। शिव बाबा कब आते हैं? जब धर्म ग्लानि होती, जब बाप की ग्लानि होती, जब भारत कंगाल हो जाता, जब भारत भ्रष्टाचारी बन जाता। यह यज्ञ पूरा कब होगा? जब सब अनेक धर्म इस यज्ञ में ख़त्म हो जाएंगे। क्षमा पर फिदा होने वाले बच्चे कौन सी बात जानते हैं? बेहद के बाप से हमको बेहद का वर्षा मिलता है। वंदना किसकी होती है? पवित्र की। शांति कब स्थापन होगी? जब हरेक अपने पांच विकारों को वश करेंगे, जब आत्मा की डोर परमात्मा से जोड़ेंगे। किसको क्या कहा जाता है? नरकवासी को आसुरी संप्रदाय, भगवान जो यज्ञ रचते उसे रुद्र ज्ञान यज्ञ, श्री कृष्ण को दैवी गुणधारी स्वर्ग का प्रिंस, निराकार परमपिता परमात्मा को भगवान, बेहद का वर्षा पाने को विश्व का मालिक बनना। शिव बाबा संगम पर आकर क्या करते हैं? श्रीमत देते, सदगति करते, दुख से छुड़ाते, बेहद का वर्षा देते, भक्ति का फल देते, राजयोग सिखलाते, तेरे पर बहिष्त लाते, ज्ञान रूपी मक्खन देते, राम राज्य स्थापन करते, शिवालय स्थापन करते, साधना करना सिखलाते, शांति धाम सुख धाम ले जाते। शिव बाबा हमें क्या बनाते हैं? श्रेष्ठाचारी, दैवी संप्रदाय, विश्व का मालिक, मंदिर में रहने लायक, सौ परसेंट सॉल्वेंट, अपने बर्थ प्लेस को स्वर्ग। शिव बाबा क्या बनाते हैं? श्रेष्ठाचारी, दैवी संप्रदाय, विश्व का मालिक, मंदिर में रहने लायक, सौ परसेंट सॉल्वेंट, अपने बर्थ प्लेस को स्वर्ग। Aaj ki Murli के अनुसार सतयुग और कलयुग का कंट्रास्ट इस प्रकार है। स्वर्ग नर्क, शिवालय वैश्यालय, राम राज्य रावण राज्य, क्षीर सागर विषय सागर, पवित्र गृहस्थ धर्म अपवित्र गृहस्थ धर्म, दैवी श्रेष्ठाचारी भारत, आसुरी भ्रष्टाचारी भारत, सौ परसेंट सॉल्वेंट भारत, सौ परसेंट इनसॉल्वेंट भारत।
Aaj ki Murli के अनुसार कंट्रास्ट की बातें इस प्रकार हैं। ज्ञान है मक्खन, भक्ति है छाछ। निश्चय बुद्धि विजयंती, संशय बुद्धि विनिश्यंती। बाप भारत को स्वर्ग बनाते, रावण भारत को नरक बनाता। पहले अव्यभिचारी भक्ति थी, अंत में भक्ति पूरी व्यभिचारी है। क्षमा पर फिदा होने वाले राजाई में आते, क्षमा पर फेरी लगाने वाले प्रजा में चले जाते। क्या होने से क्या होता है? बेहद के बाप को जानने से हीरे तुल्य बन जाते, विकारों का दान देने से माया के ग्रहण से छूट जाते। सात रोज का कोर्स पूरा करने से नारायणी नशा चढ़ता, ओम का अर्थ जानने से मनुष्यों को शांति प्राप्त होती, सर्वशक्तिवान प्रभु को याद करने से विकार हटते जाते, भट्ठी में पक्का रंग न लगने से बाहर जाकर रंग उड़ जाता, भ्रष्टाचारी बनने से भारतवासी अपने दैवी धर्म को भूल जाते, एक बाप से कनेक्शन जोड़ने से वरदानों की अनुभूति होती रहती। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हमें पूर्ण रीति से विकार रहित बनना है, जिसके लिए निरंतर सर्वशक्तिवान प्रभु को स्मृति में रखना है और सतयुगी वर्षा प्राप्त करने के लिए अभी संगम पर हमें रूहानी क्षमा पर फिदा होना है। ओम शांति।